तो पिछले एक दो अबते से मैं नोटिस कर रहा हूं कि स्मार्ट वाच पे ज्यादा फोकस कर रहे है कंपनिया क्यों कि पेबल ने लॉंच करी फिर फिर फायर बॉल्ल ने लॉंच करी अब यहां पर नॉइस कैसे पीछ रह सकता था क्योंकि बजट सेग्मेंट में आप एक सर्कुलर डालेवागी वाच देखना चाहते हैं अच्छी वित कॉलिंग वाला फंक्शन तो यह है नॉइस की ट्विस्ट जो जस्ट लॉंच हुई है इस वाच में बहुत सरे फिटर्स प्रवाइट कर रहे हैं वारेंटी कार्ड और एक आपको मिल जाती हैं पर चारजिंग के बल आते हैं सीद डिवाइस को लेके तो यह डिवाइस की बात करूं मैं तो दिखने में तो डिवाइस बहुत सब्सक्राइब कर रहे हैं जो कि सबस्द एंप्रेस करा मुझे कि प्राइजिंग कहीं है कि बह मेरे पास यह ब्लैक वाला कलर इसमें गोल्ड विरिंट भी आता है जो गोल्ड विरिंट के हाथ आप लेदर वाला स्ट्रेप लगांगे ना बहुत ज्यादा सही लगी ऐसे इस वाले की बात करें हम लोग तो दिखने में बहुत अच्छा लग रहा है और ब्लैक कॉमन और साइड में आपको दो बटन प्रोवाइट कर रहके एग है एक अपर डैदिकर दे बटन के लिए और इक आपको मैं मेंन बटन अरुचा और पीछे आपको आपके सारे essential sensors देखने को मिल जाते हैं Top पर आपको एक हलका सा curved glass देखने को मिलता जो कि basically 2.5D का glass उन्होंने यूज़ कर रखा ताकि एक look कहिना के बैतर बन सके तो design के मामले में तो watch मुझे personally सही लगी है बट जो display है वो एक कहिना के interesting चीज हो जाती है और काफी लोग expect कर देए कि display quality बढ़े है मिलना चाहिए तो यहां पर और ने 1.38 इंच का TFT स्क्रीन यूज़ कर रखी है बेजल आपको थोड़े देखने को मिल सकते है अच्छी लग रही है और डिस्पले की बात करूं तो यहां पर ब्राइटने से क्लीम कर रखी और मुझे उसका experience आपर देखने को मिला का जैसे भार सनलाइट में भी यूज़ कर रहा था मैं बहुत एक्स्रीम हार्ष लाइट भी गिर रही थी तो हलका शेड लेने पर वाच विज़िबल हो जाती बाट नॉमली अगर आप डेली यूज़ कर रहे हैं तो यहां पर कमते नहीं बट दूसरी चुछ पर फोकस की जाएसे की वाटर रेटिंग के तो यहां पर IP68 रेटे तो तीन दीन तक तो आप इस तो मैक्स-to-maks परफोरमेंस एक्सपेक का सकते हैं अगर आप सभी चीजों के एकदम एक्स्रीम लेवल पर यूज़ कर रहे हैं तो सैंसर के अगर बात करें तो सैंसर में हमेशा करना तो कि नॉइस की सैंसर आती हैं उससे तो आपको बैतर दे नॉइज ने यहां पर जो उनकी स्क्वेर डायल वाली वाचेज में जो यूए रखी थी उसी को यहां पर उनने कंटीनु कर रहा है जो कि नई वाली आपने देखी होगी तो यहां पर आपको ऐससे दिक्कत नहीं आएगी और अच्छी वग का जाती है तो नोटिफिकेशन वाली चीज में लादी है नीचे से करने पर आपको सारे आपके जो सेटिंग्स आप्शन है वह आपको मिल जाएंगे इसकी बैटनेस कंट्रोल है सेटिंग्स हैं डी इंडी ऑप्शन आपको प्रोवाइड कर रखा है लेट से करने में तो यहां को सारी ट्रैकिंग बगए आपकी जो हैं पर मिल जाती है वह दे रखी है और संडर इस पर आपका जो में यहां पर वाच फेस वाला उप्शन है उसको आप देख सकते हो कुछ वाच फेसे जहां पर जो दे रखे हैं इसमें बिल्ट इन चार उनको आप चेंज कर सकते हो तो यह वही एक्स्पिरिंस आपको दिखकत नहीं आएगी फीचर से बात कर ली जाए हां पर तो हंड्रेड प्लस स्पोर्ट्स मोड आपको प्रोवाइड कर रखे जो कि मेरे साफ से बड़ी चीज हो जाती है एक्टिविटी के लिए आप भार जा रहे हो रणिंग कर रहे हो जोगिंग कर रहे हो तो ब और वन अफ बेस्ट कॉलिंग फंक्शन मुझे लगता है तो इसमें जो माइक और स्पीकर देरेका टेस्ट आपको बार करेंगी जो मैंनी वाली चीज आपको देखने को मिल थी तीन चीज मिल दाती है उपके फेवरिट कॉंटेट्स आपको सेव कर सकते तो डायल पिल और शव्यण ऊपकर मुट क ऐए सब एक सब्सप्ट अबने बादब जाएगा जाएका जाएका एकोाफोण क करेंगे सब्सक्राइलेका आपको आफको अवेलिबल जाएका उपको सब्सक्रा-पेकर भर गाती। अब कर रहें लोग और राता कि अइस लोगे अपको आपको कर रहे हो steel ray कि या बेठे-बेठे भी तो उसको भी करना कि रिकॉड कर लेता है बाकि पफामेंस ताही है और एचा रीडिंग तो मैं काफी क्लोस तो इसमें कह सकता हूं अगर आप मेडिकल एक्विपमेंट के मुकाबले कंपर करेंगे तो बट एस प्योटो को लेके मैं आपको पॉपर वाच पे देख सकते हैं और बागी जो आपकी बेसिक फंक्शन जाए ना जैसे कि क्लोक में आप देखेंगे आपको इहां पर मिल जाएगा आपका ताइमर आपका स्टॉप वाच आपका अला और वर्ल्ट कलोग अला फीचर जो नॉइस काता है वो भी एक जो किया आज़कल फीचर आपको हर वाच में देखने को मिल ला था वो है कैलकुलेटर तो हाँ इस वाच में वो भी आपको दे रखा है अब जो मेजर फीचर जिसके में लोग बाज कर लेते हैं वो है कोई क्रिपलाय वाला उप्शन एक कॉमन फीचर है जो आपको फेशन एक आप लुगोगा यहां पर वाच फेशन एक लेखने को में लात है इंको डाउड कर सकते हो कस्टमाइज फोड़ अगरा लगा तो वो भी आप कर पाऊगे जो की नॉइस का अप्लिकेशन पर वेलेबल कर आप नॉइस के अपलिकेशन तो आप लोगों एन देखि फेवरेट कॉन्क्लूजन को लेके वाच के तो में कहना है कि दो हजार रोपेश की प्राइजिंग रखी है जहां पर बड़िया लगी मुझे यूई एक्सपिरिंस भी आपका अच्छा रहेगा तो मेरे वीजनी के साब से यह वाच 2,000 रुपे के पैस में कहीं ना कहीं वैल्यूबल है अगर यह इस प्राइज में मिल रही है तो आप डेफिनेटल इस यू खरीद ले बट प्राइजिंग अगर बढ़ जाती है तो फिर कहीं ना कहीं आपको और दूसरी ऑप्शिन भी अवेलेबल हो जाते हैं चेक आउट करना इसकी बैस बाइस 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 बढ़ जाएगी बस इतना ही कहुआ कि अगर आपको इफ्रमेटिव लगा है तो लाइक जरू से करना और दोस्तों कैश्यर करना और आपका जो प्यारा वाला कमेंट जब भी आता है तो अच्छी खुशी मि पर फॉलो नहीं कर रहे तो फॉलो कर लो जहां पर इंट्रेस्टिंग बीटेस लोगे रहा आपको देखने को मिलते हैं बागी बस ही जो प्यार है बरकार रहे तो मिलते हैं जाल नेक्स वीडियो में तब तक के लिए सिट उन रहेगा दोरी एक्स्टोर के साथ